उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज एक वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूँ आपके सामने बहुत देर के बाद। आ, वीडियो है आ, जो कि हमारा हर एम्प्लाई ने रजिस्ट्रेशन करनी है, जिसका एक गवर्नमेंट आर्डर भी निकला है कि हर एम्प्लाई ने जो है रजिस्ट्रेशन करनी है J K H R M dot G O V dot I N पर। तो उसी पर हम डिस्कस करेंगे कि हर एम्प्लाई ने जो है वो कैसे अपनी रजिस्ट्रेशन करनी है। तो सबसे पहले आपने कोई भी ब्राउज़र, जो भी आपका ब्राउज़र है वो ब्राउज़र खोल देना है। तो यहाँ पे एड्रेस में लिखेंगे J K H R M dot G O V dot I N और ये खोलने के बाद आपके पास जो है वेबसाइट आ जाएगी। ये आपके पास वेबसाइट जो पहली जब सर्च करोगे J K H R M G O V dot in तो आपके पास जो पहली वेबसाइट आएगी इस पर आप क्लिक करेंगे और ये आपके पास आएगी J K H R M Jammu and Kashmir human resource management system. यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। तो आ, सबसे पहले आपने अपना आ, जो है रजिस्टर करना है अपने आप को। रजिस्टर करने के लिए आपने यहाँ पे लिंक दिया है नीचे रजिस्टर न्यू यूज़र, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपने अपनी C P S I D डालनी है, जो आपकी C P S I D है वो डालनी है, जैसे मैं डाल रहा हूँ। और यहाँ पे मोबाइल नंबर वही वाला डालना है जो आपका mobile number C P S J K C P S database में दिया गया है, वही डालना है। और यहाँ पे आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए आपने यहाँ पे कैलेंडर आइकन इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपने ईयर्स पे क्लिक करना है। तो ईयर पे क्लिक करने के बाद आप पीछे को ऊपर को जा सकते हो ऐसे। अपनी जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस ईयर पर आपने क्लिक करना है, ठीक है, वो ईयर हो जाएगा और फिर उसका मंथ खुल जाएंगे आगे, आपने मंथ पे क्लिक करना है और उसके बाद आपने डेट पे क्लिक करना है और यहाँ से आपने रजिस्टर का बटन दबा देना है। अब यहाँ पे आपके पास एक ओटीपी आ जाएगा जो आपके उस पे मोबाइल पे, तो वो ओटीपी आपने यहाँ पे इंसर्ट कर देना है। तो मैं फ़ोन पे अपना ओटीपी देख रहा हूँ, तो ओटीपी जो मेरा है वो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे।
ये मैंने ओटीपी लिख दिया और यहाँ से इसको वेरीफाई कर दूँगा। वेरीफाई करने के बाद आपके पास जो स्क्रीन आएगी ये आपको बताएगा पासवर्ड रीसेट करने के लिए। तो आपको जो भी पासवर्ड आपने रखना है तो वो आपने अपनी डायरी पे नोट करके रखना है और ताकि आपको वो भूले ना। और अपना पासवर्ड एक बार डालना है, फिर दोबारा भी डालना है उसको कंफर्म करने के लिए, और कंफर्म करने के बाद यहाँ से सबमिट कर देना है। ये आपका आ जाएगा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। ये एक आसान सा तरीका है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। और यहाँ पे जब आप रजिस्ट्रेशन कर दोगे उसके बाद आपका यूज़र नेम और पासवर्ड पे आप लॉगिन कर पाओगे। तो यूज़र नेम पासवर्ड मैंने इसको सेव करके रखा है, तो यहाँ पे मैं इसका कैप्चा डालूँगा, सिक्योरिटी कोड डालता हूँ और यहाँ से लॉगिन कर देता हूँ। ये लॉगिन हो जाएगा। आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस मैंने बता दिया। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बहुत आसान है। अगर इसमें आपको कहीं दिक्कत आती है तो वो आपको क्या है कि उसके लिए अगर बाय the way आपको ओटीपी नहीं आया या आपका कोई मोबाइल नंबर चेंज है तो उसके लिए आपने आप डीडीओ से बताना है। आपने आपका जे के सी पी I S खोलना है, जे के सी पी I S खोलना है। अगर आपका कोई मोबाइल नंबर चेंज है या आपको ओ टी पी नहीं आ रहा है तो जी वो भी मैं आपको बता रहा हूँ कैसे आपने उसको चेंज करवाना है। जैसे मैं एक यहाँ पे खोल रहा हूँ, कोई भी यूज़र मैं एक खोल रहा हूँ अपना यूज़र, तो वहाँ पे आपने जैसे अगर आपको कोई बताएगा कि ये फ्रीज्ड है, ये नहीं हो रहा है, तो उसके लिए आपने क्या करना है कि फ्रीज़ तो है लेकिन इसमें मोबाइल नंबर और ईमेल का जो ऑप्शन है वो आप उसको ठीक कर सकते हो। तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे जो मेरा कर्सर है update mobile number and email, इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपके सारे यहाँ पे एम्प्लॉयज़ आ जाएंगे। इस पे जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पे तो सारे एम्प्लॉय आ, जा, आ जाएंगे। जिसका भी आपने नाम या मोबाइल नंबर और ईमेल ठीक करना है तो वो आपने यहाँ पे ठीक करने के बाद अपडेट कर देना है, तो आपको फिर वहाँ पे ओटीपी आ जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि JK HRM जो हमने रजिस्ट्रेशन की उसमें कोई आपको डाउट नहीं होगा। बहुत आसान तरीका है, उसको आप रिपीट करके फिर से देख सकते हैं। तो जब ये रजिस्ट्रेशन हो जाएगी, रजिस्ट्रेशन होने के बाद ये आपके पास मेन आपका खुल गया, नाम है, आपकी डिजिग्नेशन है, फादर्स नेम है, मदर्स नेम है और मैरिटल स्टेटस है, आपका डेट ऑफ बर्थ है, ऑफिस है, अपॉइंटमेंट डेट और ऑर्डर है, जॉइंड एज है, फिर आपका प्रमोशन डिटेल है, यहाँ पे आपकी पोस्टिंग डिटेल है, फिर आपका ईपीएम के बारे में है यहाँ पे कि आपने ईपीएम फिल किया है नहीं किया है, तो वो डिटेल्स है, या यहाँ से भी आप फिल कर सकते हो। फिर पीआरएस के बारे में आपका जो आप हर साल भरते हैं वो भी आपके है, जो आप प्रॉपर्टी रिटर्न भरते हैं वो भी आप यहाँ से भर सकते हैं। उसके बाद आपके पास टाइमलाइन में जो है ये डेट्स हैं आपके पास की पोस्टिंग डेट ऑफ बर्थ से लेकर आपका पूरा कब आपकी रिटायरमेंट है वो सारा का सारा एक यहाँ से ट्री बनता जाएगा। ये डेट ऑफ बर्थ है, फिर आ, मेरा जैसा ये चौदह बारह दो हज़ार नौ ज्वाइंड एज टीचर है, फिर टीचर ग्रेड सेकंड या पोस्ट ग्रेड टीचर, जो भी डेट्स कुछ होंगी बीच में आपने एंट्रीज करी होंगी आपके सी पी एस में, तो वो सारा आपके यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपको यहाँ पे कहीं गलती है, अगर आपको लगता है कि यहाँ पे कहीं मुझे गलती है, मेरा नाम सही नहीं है या मेरा कोई पेरेंटेज गलत है या मेरा कोई ऑर्डर नंबर गलत है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको करेक्शन फार्म दिया है, आपने यहाँ पे करेक्शन फार्म में जाना है और करेक्शन फील्ड को आपने सिलेक्ट करना है। ये आपके वही वाले फॉर्म्स हैं, form one, form two, form two के दो पार्ट्स होते हैं, एक ज्वाइनिंग का पार्ट होता है, एक सैलरी का पार्ट होता है। फिर फार्म थ्री में कंटेक्ट डिटेल है, फार्म फोर में एजुकेशन डिटेल है, फार्म फाइव में प्रमोशन है, फार्म सिक्स में पोस्टिंग है और फार्म सेवन में नॉमिनी डिटेल है। तो ये यहाँ पे जिस भी फॉर्म में आपको लगता है कि मुझे गलती है, अगर बेसिक में ही गलती है तो आपने बेसिक को सिलेक्ट करके और यहाँ से सर्टिफिकेट पे आपने चेक बॉक्स को सिलेक्ट कर देना है, यहाँ से आपने सबमिट कर देना है। अगर आपने मल्टीपल कर रहे हैं तो मल्टीपल जैसे आपने एक कर दिया सबमिट किया, फिर दूसरा कर दिया सबमिट किया, फिर तीसरा कर दिया, तीसरा कर दिया, यहाँ पे सबमिट कर दिया। अगर आपको मल्टीपल फॉर्म्स में लगता है कि मुझे गलती है, फलाने फॉर्म में भी, दूसरे में भी, दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, पाँचवें में है, तो वो आप सारे सेलेक्ट करके यहाँ से और यहाँ पे आप इसको यहाँ से सबमिट कर सकते हो। जब वो सारे सबमिट हो जाएंगे, यहाँ से सर्टिफाई पे क्लिक करके सबमिट ऑल फॉर्म्स पे आपने क्लिक करना है, तो वो सबमिट हो जाएगी और वो रिक्वेस्ट आपके डीडीओ के पास चली जाएगी। तो ये था करेक्शन के बारे में। आप भी करेक्शन भी कर सकते हो, अच्छे तरीके से आप करेक्शन अपनी करवा लेना। डीडीओज को भी ये रिक्वेस्ट है कि वो भी देख लें, उनकी सर्विस बुक के हिसाब से इनका रिकॉर्ड होना चाहिए। किसी की पोस्टिंग डिटेल गलत है, किसी की प्रमोशन डिटेल गलत है, तो जो भी है वो एक बार आप अपना चेक कीजिए अच्छे तरीके से अपने डीडीओ के साथ मिलकर, या अपना आप खुद भी आप देख सकते हो जेके सी पी एस में अपना यूज़र आप क्रिएट करके वहाँ भी आप देख सकते हो, कहीं जो भी गलती है वो आप ठीक कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको सैलरी स्लिप चाहिए, इनकम टैक्स की डिटेल है, जीपीएफ स्टेटमेंट है, एसएलआई सब्सक्रिप्शन है, ऑर्डर नंबर और सर्कुलर्स है। जैसे सैलरी स्लिप पे अगर हम क्लिक करते हैं तो आपको किस मंथ की सैलरी स्लिप चाहिए, तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट करके आप इसको सबमिट कर सकते हैं। तो और उसके बाद बस इतना सा छोटा सा था इसमें प्रोसेस। बाकी जैसे मैंने ये कर दिया तो ये यहाँ से आप प्रिंट भी कर सकते हो। जैसे सैलरी स्लिप मैंने आपको निकाल के दिखा दी, तो यहाँ से होम पे जाके फिर से आप जा सकते हो। अगर जीपीएफ स्टेटमेंट आपको डीडीओ का चाहिए तो आप यहाँ से भी कर सकते हो, क्लिक कर सकते हो। एसएलआई स्टेटमेंट है वो भी आपको क्लिक कर सकते हो। ये थी आपकी video human resource management system के बारे में। इस वीडियो को आप अच्छे तरीके से दीजिए, देखिए, अपनी आप खुद जो है रजिस्ट्रेशन कीजिए। किसी किसी के दुकानदार के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद कीजिए, अपने मोबाइल से कीजिए। तो अच्छे से अपनी रजिस्ट्रेशन कीजिए। फिर कहीं भी आपको लगता है कि मुझे गलती है तो वो जो गलती है आप उसको भेज सकते हैं अपने वीडियोज़ को, वो आप ठीक भी कर सकते हैं। तो ये थी वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। छोटी सी वीडियो है और इस वीडियो को जो है हर एम्प्लॉय तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए और इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much.